BIHAR TV, नई सोच, नई दिशा।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं कुलसुम फातिमा और आप देख रहे हैं BIHAR TV. पाँच वर्ष पूर्व जब क्षेत्र सांप्रदायिकता की आग में झुलस रहा था, वहीं एक मस्जिद की सुरक्षा करने के लिए हिंदू परिवार ही पहरेदार बन गए थे। मस्जिद की सुरक्षा करने वाले हिंदू परिवार आज भी उस घटना को याद कर सिहर उठते हैं। बिहार का नालंदा एक बार के कौमी एकता की मिसाल पेश कर रहा है। ताज़ा मामला बिहार शरीफ मुख्यालय से 12 किलोमीटर दूर स्थित अस्थावां प्रखंड के अन्दी पंचायत के धरहरा गांव का है, जहां मुगलकालीन मस्जिद की देखरेख वहां के सैकड़ों हिंदू भाई कर रहे हैं, जिसको लेकर इसकी मरम्मत शुरू कर दिया है। यहां की आबादी लगभग 500 है। गांव में 120 वर्ष पुरानी मस्जिद स्थित है, जिसकी देखरेख की जिम्मेदारी अन्दी पंचायत के निवासी धर्मेंद्र पासवान उर्फ पप्पू करते हैं। पप्पू ने बताया कि ब्रिटिश काल में गांव में मुस्लिम परिवार काफ़ी संख्या में रहते थे। समय बीतता चला गया और मुस्लिम परिवार एक एक करके गांव से पलायन करते चले गए। मुस्लिम विहीन हो जाने के बाद मस्जिद वीरान हो गई। वही पप्पू बताते हैं कि कुछ महीने पहले उनके साथ एक हादसा हुआ, जिसमें वह गंभीर रूप से बीमार पड़ गए, जिसके बाद वह रात को सोए तो ख्वाब में देखा कि किसी अनजान व्यक्ति उन्हें मस्जिद की देखरेख करने को कहा। उसके बाद वह हामी भर इसके मरम्मत का कार्य शुरू कर रहे हैं। इस मस्जिद के बारे में वहां के लोग बताते हैं कि जब देश का बंटवारा हुआ तो अच्छे लोग गांव छोड़कर पाकिस्तान व बांग्लादेश चले गए। कुछ लोग वहां थे जो बाद में धार्मिक विवाद के बाद वहां से पलायन कर गए, जबकि उसके दो किलोमीटर पर दिसना एक गांव है जहां बहुत पुरानी लाइब्रेरी है। कुछ लोग वहां भी जा बसे जो मस्जिद पूरी तरह से वीरान हो चुका है। वहां के जानकार और मस्जिद की देखरेख करने वाले शमीम अख्तर बताते हैं कि मस्जिद मुगल कालीन है और यहाँ वे इमामत यानी अजान के साथ साफ सफाई करते थे, लेकिन वह जब बीमार हो गए तो चलना फिरना मुश्किल हो गया और वहाँ गांव नहीं जा पाए, जिस वजह से अजान और नमाज दोनों ख़त्म हो गई और मस्जिद पूरी तरह से जंगल की शक्ल में वीरान हो गया। लेकिन ग्रामीण की दरियादिली से एक बार फिर से इसकी शुरुआत की जा रही है। जैसे कल सभी लोग एक होकर रहते थे, आज भी ऐसा ही है और आगे भी ऐसा ही रहेगा।
यही था मेरा कि मंदिर मस्जिद में कोई फ़र्क नहीं हमारे बीच में।
जितना मंदिर को मानते हैं उतना यहाँ भी मानते हैं। सब दिन हम हज़रत को बहुत ज़्यादा माना है, मस्जिद को बहुत सूर्य से, बचपने से। आज भी इसमें हम सक्षम है, कायम है। आप तो देख सकते हैं सब चीज़ को, कितना लगन मगन से काम करवा रहे हैं, कितने मजदूर लग रहे हैं। इधर भी देखिए, उधर भी। इसको हम सजा देंगे ऐसा कि आने के बाद देखिएगा आप पच्चीस दिन के बाद कि कितना सुंदर ये डिजिटल मिलेगा। इतना सुंदर डिजिटल मिलेगा कि देखने को लगेगा कि आदमी तरस जाएगा। यही जंगल, इस जंगल में किसी भी गांव का लोग नहीं पैर इधर हिलाते थे कि कैसे जाएंगे। पूरे जंगल को साफ करवा करके जो है इस तरह डिजिटल बनाने का काम कर रहे हैं। और जहाँ जहाँ भी दरगाह का ये जो है ये सब बाउंड्री वगैरह और करा रहे हैं। बेटी सरकार का कुआं ध्वस्त था, उसको भी हमने खुदवा रहे हैं, जो एकदम पूरे एकदम ज़मीन होल है, पूरे ज़मीन हो गया है, उसको हम खुदवा रहे हैं। आप लोग आ रहे थे तो बताए कि वहाँ पर खुदवा रहे हैं, काम चल रहा है। उसको सुंदर ढंग से, जैसे इसमें बीबी सोगरा पानी पीते थे, तो सब लोगों बोला कि इसमें बीबी सोगरा तो हम की ध्वस्त है भाई, परीत है, इसको फिर जिंदा करेंगे। जिस तरह मस्जिद को कर रहे हैं उस तरह सब चीज़ को हम जिंदा करेंगे। ये एक नई इतिहास में आएगा। और इससे ज़्यादा क्या
लोगों के लिए क्या मैसेज मैसेज करना चाहते हैं?
लोगों के लिए तो यही कहते हैं कि सब अपने पंचायत में जो पचास साल में काम नहीं हुआ है वो पाँच साल में मेरा सोच है बनाने का। और हर जगह जाइए कि काम हो रहा है मेरा। अंधी चले जाइए, आंगनबाड़ी से लेकर ढलिया से लेकर पूरे काम कर रहे हैं। पचेतना चल जाइए, आपका मनोरमपुर चल जाइए, मनोरमपुर अभी ढलैया चल रहा है। तो हर जगह हम क्षेत्र में जो है अकेले घुसते रहते हैं, मैंने घूरते रहते हैं कि कहाँ काम डिले है। आप सरपंच साहब जो है दिसना में वो गली जो है बहुत जर्जर था, उस गली को हमने तैयार किया। उसमें बहुत दिन बेचारा बहुत जगह बोले कि हम गए, कलेक्टर साहब के यहाँ भी गए, सी ओ साहब के भी गए, बहुत तड़पे थे, खुद सरपंच थे, इस बार हार चुके हैं। हाँ, इसलिए तो वो भी बोले कि भाई आप मुखिया बने, हमसे बड़े भाई हैं, आप हमको ये बना दो भैया, हम कि बिल्कुल बना देंगे। तुरंत रा, राबिश से, बिना राबिश से नहीं बनता, इतना इतना गड्ढा था पानी, उसको राबिश से चिमनी पर वाला से ला करके उसको एकदम पूरे आपको जो है पंद्रह दिन में उसको हम क्लियर करवा दिए, भरवा के, उसके बाद ढलैया करवा दिए। मेरा नाम हो गया धर्मेंद्र पासवान और पप्पू पासवान।
पच्चीस ईस्वी में बना है। यहाँ हिंदू मुसलमान सब लोग रहते थे। देश का जब बंटवारा हुआ तो बहुत से लोग पाकिस्तान चले गए। अब हम लोग जो यहाँ रह रहे हैं तो हिंदू मुस्लिम का सहयोग है और हमारे ये मुखिया जी का बहुत बड़ा कर्तव्य है कि जब से ये जीते हैं मस्जिद में साफ़ सुथराई करा रहे हैं। जब मेरा सेहत था तो हम मस्जिद में अजान भी दिए हैं, नमाज़ भी पढ़ने जाते थे। अब तो हम सेहत से मजबूर हो गए हैं, इसलिए नहीं चल जा पाते। हम जुमा का नमाज़ पढ़ने के लिए जसना जाते हैं। यहाँ आठ दस घर दर्जी भी था, दो चार खान खान साहब भी थे, सैयदों की आबादी थी। अब केवल सिर्फ दो घर हम लोग रह गए हैं यहाँ।
गाँव छोड़ने का क्या वजह था लोगों को क्यों छोड़ दिए यहाँ?
अब गाँव छोड़ने के बाद आर्थिक स्थिति, रोजी रोटी के लिए आदमी जिसको जिधर सहूलत मिला वो चले गए। अपना जो है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मोहम्मद शमीम अख्तर हुआ।
हमसे जुड़े रहने के लिए और इसी प्रकार की ताज़ा खबरों को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल BIHAR TV को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।